नमस्कार दोस्तों धर्मेश किचन में आपका स्वागत है आज हम बिल्कुल आसान वीधी से और बिल्कुल नए थेपला रेशिपी बनाएंगे जिसे हम मक्के के आटे के साथ बनाएंगे और ये बनाना बहुत ही आसान है अपने मक्के की रोटी और मक्के का पराठा तो बहुती टेस्टी बनता है, सौफ्ट बनता है और खाने में मज़ेदार है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बनाना बहुती हेल्दी गुजराती स्टाइल में मक्कई का थेपला मक्की का थेपला बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगा करके तयार करेंगे और इसके लिए एक कप मक्के का आटा, आधा कप गेहूं का आटा, आटा हमें वही लेना है जिसके हम चपाती बनाते हैं देट कप बारिक कटी हुई मेथी, आधा कप बारिक कटा हुआ हरा धन्या, वनफोथ कप कसा हुआ गाजर भी एड़ करेंगे, अब उसी के साथ एक उबला हुआ आलू भी कद्दुकस करेंगे, जिसे हमारा थेपला बहुती सौफ्ट बनेगा अगर आप आलू खाना पसंद नहीं करते, तो उसी की जगह पर आप एक उबला हुआ कच्चा किला भी एड़ कर सकते हो, अब उसी के साथ एक टेबल स्पुन अद्रक मिर्ची की पेस्ट, आप चाहे तो लसुन की पेस्ट भी एड़ कर सकते हो, वनफोथ टी स्पुन हल्द एक टी स्पुन अजवैन को हाथ से ही थुड़ा सा मसल कर एड़ करेंगे, आधी टी स्पुन हिंग, स्वादानू सार नमक एड़ करेंगे, और वनफोथ कब दहीं भी एड़ करेंगे, दहीं हलका सा खटा होना चाहिए, अब सभी सामगरी को अच्छे से मिला लेंगे अब थुड़ा थुड़ा करके पानी एड़ करते जाएंगे, और नर्म आटा लगा करके तयार करेंगे, और आटा लगाने में हमें पोना कब जितना पानी का यूज़ करना होगा, अब इसे अच्छे से मसलेंगे, दो से तीन मिनिट अच्छे से मसलना होगा, तो यहां हमा तुमारा थेपला बनाने के लिए आठा तयार है, अब हमें इसे बिलकुल भी रेस्ट नहीं देना है, तो अब हम तुरंट थेपला बना करके तयार करेंगे, तो आठे का थोड़ा सा हिस्सा लेंगे और इस तरह से पेडा बना लेंगे, अब गेहु का आठा चिड़क कर गंटे के लिए भी रखेंगे तो आटा बहुत ही नर्म हो जाएगा और थेपला बेलने में परिशानी हो सकती है अब हमने इसमें बहुत सारी मैथी एड की है और मक्के का आटा भी है तो कीनारे फटेंगी तो इसलिए हम बड़ी सी कटोरी या डीश की साहिता से इस तरह से ग पलट देंगे और दोनों साइट गी लगा कर पलट पलट कर सीख लेंगे थेपला को इस तरह से घुमाते जाएंगे और सीखते जाएंगे तो थेपला में डीजाइन अच्छी आएगी तो यहां आप देख सकते हो कि थेपला अच्छे से सीख गया है, अब समानवीदी से बाकी के थेपला भी सीख लेंगे हमने जितना मेजर्मेंट लिया है, उसी मेंसे 15 थेपला बनाया जा सकता है मैंने थेपला बनाने के लिए घी का यूज किया है लेकिन आप चाहे तो तेल का भी यूज कर सकते हो लेकिन थेपला बनाने के लिए हमने मैथी का और मक्के के आटे का यूज किया है तो ये घी में ज्यादा अच्छा लगेगा आप इस थेपला को सुबर चाई के साथ या फिर आलू की भाजी के साथ सव कर सकते हो सच में दोस्तों इस तरह से बनाएं गए थेपला बहुती सोफ्ट बहुती अच्छे बनते हैं तो इस आसान सी रेसिपी को ट्राई जरूर कीजिएगा और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो भी कमेंट्स करके जरूर बताईएगा मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ